दोस्तों स्वागत है सभी का ज्ञान की बात में। बात करेंगे आज हम online banking की, जिसे हम वेब बैंकिंग भी बोलते हैं। अब इसके लिए आपके पास सबसे पहले यूज़र नेम और password होना चाहिए, जो कि बैंक से मिल जाता है। अब इसके फ़ायदे की बात समझ लेते हैं। आपको कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करनी हो, bank balance check करना हो, या आपको इंस्टेंट स्टेटमेंट निकालनी हो, और इसके अलावा अगर आपको फिक्स्ड डिपॉजिट के अंदर पैसे जमा कराने हो, या आरडी के अंदर पैसे जमा कराने हो, या पीपीएफ अकाउंट में सेविंग करनी हो, इस तरह का काम भी इसमें कर सकते हैं। और इसके अलावा N E F T, R T G S, I M P S जैसे फ़ायदा भी इसमें आपको मिल जाता है। जो सबसे बड़ा फ़ायदा है, आपको कोई बड़ा अमाउंट ट्रांसफ़र करना है, एक लाख तक की ट्रांजैक्शन तो आप इजीली कर सकते हैं अपने मोबाइल से अगर आपके पास यूपीआई है, क्योंकि उसमें एक लिमिट है। लेकिन अगर हम बात करें आपको दो लाख, दस लाख जितना भी पैसा डालना है किसी दूसरे अकाउंट में, तो आपके पास ये online banking का अगर सुविधा है तो आप इजीली जहां कहीं भी हैं वहीं से ही वो अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों ये इस चीज़ का सबसे बड़ा फ़ायदा है जो आपको online banking में मिलता है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।